देश में काफी राज्यों में कोरोना के मामलों में तेजी देखी जा रही है तो काफी राज्यों में मामले तेजी से घट रहे हैं। आइए जानते हैं कि आज 10 जुलाई 2021 को आपके राज्य में पिछले 24 घंटे में कितने केस मिले। नंबर एक, गुजरात में आज छप्पन नए मामले, मौतें एक और एक सौ छियानवे रिकवरी दर्ज की गई है। सक्रिय मामले एक हजार तीन सौ छप्पन हैं। नंबर दो, पश्चिम बंगाल में coronavirus के 990 नए मामले आए हैं, 1424 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 19 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामले 15,690 हैं। नंबर तीन, पंजाब में पिछले 24 घंटे में एक सौ बावन नए covid-19 मामले, दो सौ उनसठ रिकवरी और 11 मौतें दर्ज की गई हैं। सक्रिय मामले 1809 हैं। नंबर चार, हरियाणा में आज coronavirus के सत्तावन नए मामले आए हैं, नवासी रिकवरी हुई है और 9 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामले नौ सौ तिरानवे हैं। नंबर पाँच, तेलंगाना में आज coronavirus के 731 नए मामले आए हैं, नौ सौ तिरपन रिकवरी हुई है, चार लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामले ग्यारह हजार दो सौ छह हैं। नंबर छह, असम में आज coronavirus के दो हजार चार सौ तिरानवे नए मामले आए हैं, दो हजार चार सौ इक्यासी लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 24 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामलों की संख्या इक्कीस हजार छह सौ नवासी है। नंबर सात, कर्नाटक में coronavirus के दो हजार दो सौ नब्बे नए मामले आए हैं, तीन हजार पैंतालीस लोग डिस्चार्ज हुए हैं और अड़सठ लोगों की कोरोना से मौत हुई है, सैंतीस हजार नौ सौ छह हैं। नंबर आठ, उत्तराखंड में आज पैंसठ कोरोना संक्रमण मामले, एक सौ चौरासी रिकवरी और शून्य मौतें रिपोर्ट हुई हैं। सक्रिय मामलों की संख्या एक हजार तीन सौ उन्नीस है। नंबर नौ, तमिलनाडु में आज coronavirus के तीन हजार उनतालीस नए मामले आए हैं, तीन हजार चार सौ ग्यारह रिकवरी और उनसठ लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामलों की संख्या तैंतीस हजार दो सौ चौबीस है। नंबर दस, पौंडीचेरी में आज एक सौ छब्बीस नए मामले आए हैं, एक मौत और एक सौ बानबे रिकवरी दर्ज की गई है। सक्रिय मामलों की संख्या एक हजार छह सौ पंचानबे है। नंबर ग्यारह, गोवा में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 220 नए मामले सामने आए हैं, दो लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है और इस दौरान एक सौ चौरासी लोग डिस्चार्ज हुए हैं। सक्रिय मामले एक हजार नौ सौ पंचानबे हैं। नंबर बारह, आंध्र प्रदेश में पिछले 24 घंटे में 3040 नए मामले कोरोना संक्रमण के आए हैं, चार हजार पाँच सौ छिहत्तर रिकवरी और 14 लोगों की मौत हुई है। सक्रिय मामले तीस हजार तीन सौ हैं। नंबर तेरह, राजस्थान में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के बासठ नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 70 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और एक लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले 815 रह गए हैं। नंबर चौदह, केरल में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के तेरह हजार पाँच सौ तिरसठ नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान दस हजार चार सौ चौवन लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 130 लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले एक लाख तेरह हजार एक सौ बीस हैं। नंबर पंद्रह, मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटे में 29 नए कोरोना संक्रमण के मामले आए हैं, एक मौत और 38 ठीक हुए हैं। सक्रिय मामले 406 हैं। नंबर 16, झारखंड में coronavirus के बावन नए मामले सामने आए हैं, छिहत्तर लोग कोरोना से ठीक हुए हैं और coronavirus की वजह से कोई भी मौत नहीं हुई है। सक्रिय मामले चार सौ उनचास हैं। नंबर सत्रह, हिमाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 180 नए मामले सामने आए हैं और 127 लोग डिस्चार्ज हुए हैं। इस दौरान एक व्यक्ति की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले एक हजार तीन सौ उनसठ हैं। नंबर 18, मणिपुर में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के आठ सौ बावन नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान नौ सौ उनसठ लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 10 लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले 6,610 हैं। नंबर 19, बिहार में पिछले 24 घंटे में पंचानबे नए कोरोना संक्रमण के मामले सामने आए हैं और 217 लोग कोरोना से ठीक हुए हैं। इस दौरान कोई भी मृत्यु दर्ज नहीं की गई है। सक्रिय मामले 1018 हैं। नंबर 20, उड़ीसा में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 2806 नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 3341 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और इकसठ लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले चौबीस हजार अट्ठासी हैं। नंबर 21, त्रिपुरा में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 531 नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान चार सौ बहत्तर लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 6 लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले 4175 हैं। नंबर 22, महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के आठ हजार नौ सौ बानबे नए मामले आए हैं। दस हजार चार सौ अट्ठावन मरीज डिस्चार्ज हुए हैं और 200 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामले एक लाख बारह हजार दो सौ इकतीस हैं। नंबर 23, उत्तर प्रदेश में आज तिरासी नए कोरोना संक्रमण के मामले, एक सौ बासठ डिस्चार्ज और तेरह मौतें दर्ज की गई हैं। सक्रिय मामले एक हजार छह सौ सत्तानबे हैं। नंबर 24, राजधानी दिल्ली में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के इक्यासी नए मामले आए हैं। तीन लोगों की कोरोना वायरस से मौत हुई है और 127 रिकवरी हुई है। सक्रिय मामले सात सौ अट्ठानबे रह गए हैं। नंबर 25, अरुणाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 403 नए मामले सामने आए। इस दौरान 305 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और एक की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले तीन हजार पाँच सौ सत्तावन हैं। नंबर 26, छत्तीसगढ़ में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के तीन सौ इक्यानबे नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 307 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 5 लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले चार हजार नौ सौ तिरानबे हैं। नंबर 27, जम्मू कश्मीर में आज दो सौ इकसठ नए कोरोना मामले सामने आए हैं। 304 रिकवरी और एक मौत दर्ज की गई है। केंद्र शासित प्रदेश में सक्रिय मामलों की संख्या 3300 है। नंबर 28, मेघालय में कोरोना संक्रमण के 426 नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 417 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और 9 लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले चार हजार तीन सौ इक्यानबे हैं। नंबर 29, मिजोरम में कोरोना संक्रमण के 311 नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 226 लोग डिस्चार्ज हुए हैं और दो लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। सक्रिय मामले 3906 हैं। तो ये थे आपके राज्यों के 24 घंटे के कोरोना केस रिपोर्ट। इसके अलावा भी किसी और राज्यों की आपको Corona Update चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं।